तो स्टुडेंट्स ये ओनलाइन ड्रोइंग कॉम्पडिशन है इसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं अगर आप दिल्ली सरकारी स्कूल में पढ़ते हो तो आपको यहाँ पर क्या करना है आपको अपनी फोटो बनानी है कोरोना के उपर जो हमारी चल रही है और फर्स्ट कैटिगरी में हमारी चार से लेके पांस साल के बच्चों को दिया गया है जो एज ग्रूप है हमारा सेकंड स्टेंडर्ड का वो चार से लेके पांस साल के बच्चों को दिया गया है उनका टॉपिक है हैंड हाईजीनिक ड्राइंग कोरोना एंड हाईजिनिक डूरिंग करोना और बी एज ग्रूप में है हमारा थर्ड स्टेंडर्ड के लिए जिसमें हमारे जो बच्चे हैं वो 7 एर्स टू 10 एर्स के जो आते हैं इनको टॉपिक क्या है इनका टॉपिक है वियर मास्क एंड ब्रेक दचेन ओफ करोना वायरस इनको बनाना है जो एक करोना का बनाना है जिसमें लोग मास्क पहन के रखते हैं और चेन ओफ करोना फथम हो रही है तो थर्ड है हमारा सी सेवन स्टेंडर्ड के लिए टू 10 स्टेंडर्ड जिसमें हमारे बच्चे जो हैं 11 टू 15 एर्स के हैं इनको मैंटें सोचल डिस्टैंसिंग एंड डिफीट कोरोना वायरस के उपर एक पेंटिंग बनानी है और आप यहां पर इनकी और पॉलिसी भी देख सकते हैं इसमें सेकेंड इनों ने बता रखा है कि फोर ओन एप्लिकेशन वन मोबाइल नंबर विल बी एकसेप्टेड एक एप्लिकेशन के लिए एक मोबाइल नंबर यूज होगा इनका तीसरा है देर विल नो बी टॉप थ्री विनर्स फ्रॉम इच केटेगरी इन तीनों में से जो incategory है आपकी इन तीनों में से एक विनर चुना जाएगा जो विनर की hed है वो एकटेशज मिलेगी और दस हजार उप्लाइगा का यहां मिलेगा फिर्स हजा ऌन गी-नला चानले तो रइंग मिलेगा या पर आप देख भी सकते हैं फर्स सेकेंड थर्ड के लिए एपली केबल रहे हैं यापर इससमें आप देख सकते हैं थर्ड वाले में जो आपको फर्स सेकेंड थर्ड जो भी हम गयों कातेग़ी में से होंगे एक dough killing जा मेली थरी विनर्स होते हैं तो पहले विनर्स को जो विनर्स हैं उनको ट्रॉफी मिलेगी और फर्स्ट विनर्स को 10,000 रुपीज कैश़् मिलेगा एंड second जो बच्चे आएगा उसको 5000 का कैश्पराइज एंड 1 ट्रॉफी मिलेगी और जो third आएगा उसको 3000 का cash prize और एक trophy मिलेगी इसमें इनोंने ये बताया है और fourth वाले में है All participants will get participation certificate from DEGS IT department GNCT of Delhi जो सभी participants हुगे उनको एक certificate दिया जाएगा इन department के द्वारा participants can use any color material like crayons, watercolor, all pastels, color pencils, etc जो participants होंगे जोंको drawing बनानी है वो यहाँ पर अपने कोई से भी हिसाब से color like crayons color होते हैं watercolor होते हैं, pastels color होते हैं आप कोई से भी हाँ पर यूज़ कर सकते हैं अपनी drawing में इनका sixth topic यह है, the drawing is to be in jpg format इसका मतलब है जो आपकी picture होनी चाहिए, जो भी file आपने drawing बनाई है उसकी file jpg format में होनी चाहिए clearly mentioned, full name, class name, school name, full address, mobile number and the right hand side of corner of drawing आपको जो drawing बनाऊगे, drawing sheet के right hand corner side पे आपको यह सारी fill अप करना है जो यहाँ पर दे रखा है, school name, full name, address, mobile number and seventh इनका है kg to second standard A4 size paper जो kg से लेके second standard के बच्चे हैं उनको A4 size का paper लेना है and third standard to tenth standard के जो भी बच्चे हैं उनको half imperial sheet लेनी है इसका मतलब जो drawing sheet होती है, आपकी उसकी आदी sheet लेनी है यह नोने यहाँ पर measurement भी दे रखे, आप देख सकते हैं half imperial size की 15 to 11 inches इतनी इसकी measurement होनी चाहिए 15 इसकी length होनी चाहिए और 11 इसकी breath होनी चाहिए तो आपको यह लेनी है third standard वाले student ध्यान रखना आप और eighth है इनका the contest will be open between 22 12 2022 to January 2021 इसका मतलब है जो contest है यह यह 2021 तक रहेगा आपके लिए दो जन्वरी 2021 तक इसकी आखरी date इसमें भाग लेने की तो जल्दी से student इसको जल्दी से भर दें आप देख सकते हैं कितने applicants हो चुके हैं अब तक 644 applicants हो चुके हैं तो गाइस जल्दी से जल्दी आप आपर participate करें मैं इसका link का आपके description में डाल दूँगा वीडियो के तो गाइस जल्दी से जल्दी इस वीडियो को जादा से जादा लोगों के पास share करें जिससे कि आपके student भी इसका फायदा उठा सकें तो गाइस वीडियो अच्छी लोगी तो please like करना और bell icon दबाके हमारा channel subscribe करना